बुरानपूर के अजाक थाने में पदस्त सविंस्पेक्टर केके अगरवाल को दो ना कापोश बदमास होने गोली मारी थी जब वो राजूर गाउं में अपने बेटी की शादी का काड़ बांटने गए थे जानकारी के मताविक उने दोना कापोश बाइक सवारों ने गोली मारी थी हास्ते के समय उन्हें कमर में गोली लगी थी जिससे बाद में उन्हें अस्पताल में भरती कराये गया था जहां उनकी आलत खत्रे से बाहर है सब इंस्पेक्टर केके अगरवालपूर में खंडवा में ATS में पदस्थ थे, कटनों को अजाम देने वाली महिला सहीद चारो आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है। मामले का खुलासा करते हुए, इस पे सिद्धार्त वहुणा ने बताए कि अवैस संबंदो के चलते सब इंस्पेक्टर पर गोली चलाई गई थी। इस पूरे मामले में गोली चलाने वाले दो आरोपी एक महिला सहीद पिस्तॉल बैशने वाले को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है। इस मामले का परदा फार्श हो चुका है, इसमें कुल चार आरोपी ग्रफतार हुए, जिसमें एक महिला और तीन पूरुष है। इसमें मामला कुछ संबंदों का है, जिसमें की ये अभी तक व्यशनाम आया है कि केके अगरवाल जो है, ये जो महिला शांतिवाई है, इससे एक साल से परिचित थे, ये इनके पडोशी थे खंडवा में, इनके फिर इन से पहचान हुई और फिर इनके, जैसे की महिला ने ये कहना था कि उसके दवाब बनाते थे और उसको अपने पास बलाते थे, इस चीज से वो परिशान हो गई थी, जिसके फंसरूप उसने ये रचना ओम नारायन के साथ रची, जिसमें की ओम नारायन ने उसके कजन ब्रदर है राजकुमार, इन दोनों ने मोटर साइकल पे बैठ करके शांती भाई की सूचना पे केके गरवाल को उस रूट पे घटना सल के पास चेंज किया और उन पे ओम नारायन द्वारा फायर किया गया, चौथा अरोपी जो सरक्यूट दीन है, इस से ओम नारायन को जो कंट्रीम इंडिश्रल प्राप्त हुई थी, उसकी भी इस अच्छे खारे के लिए थाना अर्सूट टीम को पुरुष्कित किया जाएगा, महिला ने को सुपारी बगर देती इस सर्थित्य करवाने के जिए, इसमें संबंदों का है, पती का क्या रोल सा, महिला का पली का अभी तक कोई भी रोल इसमें नहीं आया,